हाय फ्रेंड्स, चैनल में आपका स्वागत है। आज फिर हम लोग एक free kundli reading करने वाले हैं, जो पंद्रह अगस्त से पहले जिन्होंने भेजा है उन लोगों की free kundli reading हो रही है अभी। इसकी रीडिंग करने से पहले मैं इतना बोलूँगा जी कि मैं सिलेक्टेड कुंडलीज़ की ही रीडिंग कर पाता हूँ, मैं सारी कुंडलीज़ की रीडिंग नहीं कर पाता हूँ, क्योंकि सिलेक्शन होता है उसके बेसिस पे ही मैं kundli reading करता हूँ। और अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट हो जाती है तो मैं आपको आपके व्हाट्सएप प्रोफाइल पे आपको उसका लिंक प्रोवाइड कर देता हूँ, ठीक है। इसलिए मैं उन लोगों को रिक्वेस्ट करूँगा, काफ़ी लोग हैं जिन्होंने kundli प्रोवाइड करी है और बार-बार मुझे मैसेज ड्रॉप कर रहे हैं। मैं सबको इग्नोर, मैं इग्नोर नहीं करता हूँ लोगों को, ये मेरे में खामी समझ लीजिए या खूबी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है जी कि आप मुझे बार-बार मैसेज ड्रॉप करें, बिकॉज़ आपके बार-बार मैसेज ड्रॉप करने से मैं आपकी kundli सिलेक्ट कर लूँ ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, हो सकता है उल्टा हो जाए। तो बेहतर ये है कि पेशेंस रख के काम करिए, क्योंकि देखिए ऐसा है ना, सबकी रीडिंग नहीं हो सकती है, ठीक है, लेकिन जिनकी हो रही है वो उन्होंने भी आप ही की तरह प्रोसेस फॉलो किया है और उसके बाद उनकी रीडिंग हो रही है, ठीक है। तो प्लीज़ उसको समझने की कोशिश करिए। देखिए आप लोग अपनी मदद भी कर रहे हैं कुछ हद तक, जिनकी रीडिंग हो रही है, और जिनकी नहीं हो पा रही है उनकी आप उन लोगों की भी मदद करें जो आपकी तरह परेशान हैं यहाँ पे, ठीक है। तो हम लोग एक सोसाइटी में रहते हैं, सोशली हम एक दूसरे के साथ मिलके काम करें तो बेहतर है। कभी-कभी आपका कुछ फ़ायदा हो जाता है, कभी-कभी नहीं होता है, ठीक है। तो उस चीज़ को लेके चले, प्लीज़ ऐसा मत करिए। बार-बार मैसेज करेंगे तो मैं आपका kundli शायद सिलेक्ट कर भी रहा हूँ तो शायद उसको छोड़ के दूसरे का करूँ, बिकॉज मैं उन लोगों को ज़्यादा रिस्पेक्ट देता हूँ जो पेशेंटली वेट करते हैं अपनी बारी का, और अगर नहीं भी आए तो एक्सेप्ट करते हैं। और बाई चांस अगर आपकी kundli नहीं सिलेक्ट होती तो मैं ऐसा तो नहीं कहता हूँ कि आपकी kundli सिलेक्ट ही नहीं होगी, मैं र, र, दूसरे राउंड्स में आपकी रिपीट kundli डाल के कर देता हूँ। अगर आप रिपीट लिख के भेजते हैं तो मैं दूसरे राउंड पे मैं उसमें सिलेक्शन दूसरे तीसरे जिस राउंड पे भी होता है मैं रीडिंग करने की कोशिश करता हूँ। तो आप लोग प्लीज़ थोड़ा सा पेशेंस रख के काम करिए। बाकी यह है जिन लोगों की kundli reading हो गई है करवाना चाहते हैं, माफ़ी मांगूंगा, जो लोग अभी नए नए वीडियो देख रहे हैं और करवाना चाहते हैं वो लोग सेम प्रोसेस जो प्रीवियस वीडियोस में बोला है वही प्रोसेस फॉलो करिए। अपना date of birth, time, place, नाम और अपना जेंडर और अपने दो सवाल मुझे अब मेरे जो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिए और अपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप चैनल सब्सक्राइब करते हैं तभी मैं आप लोगों की kundli रीड करता हूँ, सिलेक्शन प्रोसेस में डालता हूँ। तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और स्क्रीनशॉट भी व्हाट्सएप पे डिटेल के साथ प्रोवाइड कर दीजिए। बहरहाल ये था मेरा आप लोगों से जो रिक्वेस्ट थी, आप लोगों को मैंने वो बोल दी है। अब हम लोग kundli रीड करते हैं। ये kundli कपिल जी की है। कपिल जी का डेट ऑफ बर्थ, सॉरी माफ़ कीजिएगा, एज जो है वो थर्टी एट प्लस है। कपिल जी का एज जो है, इनकी शनि की महादशा चल रही है और उसके अंदर अभी किसकी महादशा चले, हाँ शनि की महादशा चल रही है। मंगल की महादशा तेईस में ख़त्म हुई है जनवरी के महीने में। अब राहु की महादशा चल रही है जो पच्चीस में ख़त्म होगी ग्यारह नवंबर सात सात नवंबर दो हज़ार पच्चीस में। और फिर गुरु के राहु की अंतर्दशा चलेगी, माफ़ कीजिएगा, शनि मंगल की अंतर्दशा और फिर राहु की अंतर्दशा चलेगी शनि के अंडर पे। और राहु की जो अंतर्दशा ख़त्म होगी वो 2025 नवंबर को ख़त्म होगी और गुरु की अंतर्दशा लगेगी फिर 2028 में वो ख़त्म होगी। आप लोग आप आपकी अभी जो शनि की दशा है गुरु के साथ ख़त्म हो जाएगी और उसके बाद आपकी दशा शुक्र मरकरी की लगेगी, ठीक है। और वो भी सत्रह साल के लिए, सोलह सत्रह साल की होती है तो वो लगेगी। इसके बाद बात कर लेते हैं, इनके दो सवाल है। पहला सवाल यह है जी कि will he be अरबपति, <laughs> और दूसरा सवाल यह है कि इनकी सेकंड childbirth का इनका सवाल है। तो पहले सवाल तो का तो मैं यही बोलूँगा जी कि भाई साहब अरबपति, मैंने एक बार एक वीडियो पहले बनाई है will you be a billionaire वाला जो kundli है उसके बारे में मैंने बात करी थी पहले। उसमें भी मैंने एक ही चीज़ बोला था, सर टेम्परामेंट बात होती है, समय की बात होती है और साथ में अपने इंसान की मेहनत की बात होती है। अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं तो आपकी खुद की कितनी एबिलिटी, आप कितनी ज़्यादा आप अपनी मेहनत करते हैं उस पर डिपेंड करता है। एक पॉइंट ऑफ व्यू तक किस्मत साथ देता है, लेकिन उसके बाद आपकी मेहनत और अपने अपनी समझ के हिसाब से आप काम करें तो आपको और पैसा मिलेगा और बेनिफिट मिलेगा। बहरहाल ऑब्वियसली आपने अरबपति का सवाल पूछा तो पैसा आपके पास है, आप free kundli reading करा रहे हैं, कोई बात नहीं। चलिए अब बात ये कर लेते हैं जी कि क्या है अरबपति की जो बात हो रही है कि आपके पास और पैसा आने का बिल्कुल आ सकता है। शनि की महादशा चल रही है, अगर आपकी kundli में देखा जाए तो आपके घर गृह परिवर्तन हुआ है आपका। ये एक तरीके का केंद्र के घरों ने एक, ए, केंद्र की जो प्लैनेट्स है उन्होंने घर परिवर्तन के एक्सचेंज किया है। मंगल शनि के घर पे जाके बैठे हैं और शनि जो है मंगल के घर पे जाके बैठे हैं। ये एक हाउस एक्सचेंज हुआ है, वर्किंग लॉर्ड और बिजनेस लॉर्ड और पार्टनरशिप के लॉर्ड का हाउस एक्सचेंज एक्सचेंज हुआ है। इस कारणवश और केंद्र की दोनों घर हैं, इस कारणवश आपको पैसे की कोई कमी नहीं होनी चाहिए, अभी तो बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए और आपकी ग्रोथ बहुत अच्छी होनी चाहिए। साइमल्टेनियसली हाँ आपके पास काफ़ी धन आएगा बिकॉज मंगल शनि के साथ मंगल मरकरी बैठा हुआ है और यहाँ पर मंगल के साथ वीनस बैठा हुआ है। एक पॉइंट टू ज़रूर बोलूँगा जी कि हो सकता है जी कि आप थोड़ा सा केतु की वजह से थोड़ा सा यहाँ पे अनसर्टेनिटी आती है, थोड़ी सी अलूफनेस आती है और शायद यहाँ पे केतु उतना इफेक्ट नहीं कर रहा हो उस हद तक हद तक, क्योंकि यहाँ पे गृह परिवर्तन बहुत ज़्यादा हुआ है। लेकिन केतु असर करेगा, लेकिन अभी नहीं करेगा, वो लेटर पार्ट ऑफ लाइफ पे आपको करेगा, अभी शायद ना करे क्योंकि अभी शनि की दशा चल रही है, शनि कंट्रोल कर लेता है काफ़ी चीज़ों को।
तो शनि की दशा में आपके लिए पैसा कमाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। राहु की अंतर्दशा चल रही है इसी कारणवश और शुक्र के घर पे बैठा हुआ अप्स एंड डाउन ज़रूर रहेंगे बिजनेस में, लेकिन आपको अच्छा फल देंगे राहु, क्योंकि शनि की दृष्टि पड़ रही है, इस कारणवश अच्छा फल मिलेगा आपको। ये राजयोग बनता है गृह जो केंद्र के घर अगर प्लैनेट्स अगर अपने घर एक्सचेंज कर लेते हैं तो। इसके बाद जुपिटर की भी बात करते हैं और दूसरा पॉइंट वो है जी कि बहुत पैसा कमाने के लिए या बहुत पैसे वाले होने के लिए एक राज एक राजयोग बहुत बड़ा हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन और भी हो तो अच्छी बात और बेहतर हो जाते हैं, सोने पे सुहागा वाली बात है। तो पॉइंट ऑफ व्यू ये है जी कि पैसा कमाने के लिए अगर आप देखें तो यहाँ पे जुपिटर भी जो है नवम में बैठे हैं, अष्टम घर में, आठवें घर में बैठे हैं, नव अपने घर में नाइन नंबर उनका होता है उसी घर में बैठे हैं। इस कारणवश जुपिटर अगर विपरीत राजयोग राजयोग बना रहे क्योंकि अष्टम के मालिक होके ही अष्टम में बैठे हैं तो और सूर्य के साथ बैठे हैं, इस कारणवश क्या हो रहा है जी कि आपको कन्वीनियंस और सब कुछ सडनली मिलेगा, सडन गेन मिलेगा और वाइफ के थ्रू, वाइफ के एंसेस्ट, वाइफ के पेरेंटल प्रॉपर्टी या उनके कुटुंब से आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। आपका भी खुद का भी मून अच्छा बैठा है थर्ड हाउस में, लेकिन मरकरी के घर पे बैठा हुआ मरकरी फ्रेंडली प्लेनेट नहीं होता है मून के साथ, तो कहीं ना कहीं आपकी प्रॉपर्टीज़ अगर आप दूर बनाते हैं अपने बर्थ प्लेस से तो बेहतर रहेगा, अपना एंसेस्टर प्रॉपर्टीज़ दूर बनाएं, लेकिन कहीं ना कहीं मून यहाँ पे आपके मन को थोड़ा सा अपनी प्रॉपर्टीज़ को लेके थोड़ा सा कंफ्यूजन में डालता है और थोड़े से डिले प्रॉब्लम्स मन में रहते हैं, तो इस कारणवश थोड़ी सी दिक्कत होगी यहाँ पे। लेकिन सेकंड हाउस में मून बैठे हुए बर्थ प्लेस से दूर प्रॉपर्टी बनाने के हो सकता है बर्थ प्लेस से आपका दूर प्रॉपर्टी हो या एंसेस्टर प्रॉपर्टी आप या अपने फिक्स एसेट अपना तो फॉरेन लैंड में या कहीं और बनाए, लेकिन मरकरी के घर में बैठा है तो वो उतना अच्छा नहीं है। लेकिन जुपिटर और सूर्य का ये जो लगन में सॉरी एट एट्थ हाउस में बैठा है, ये सडन गेन देता है, वाइफ के थ्रू सडन गेन मिलेगा आपको और बहुत बड़ा अच्छा गेन मिलेगा या उनके थ्रू आपको काफ़ी अच्छे बेनिफिट्स मिलेंगे। तो एक योग विपरीत राजयोग की बात हो सकती है, एक ये केंद्र के एक्सचेंज की बात है। तो आपकी kundli में पैसे की कोई कमी नहीं है और अभी जो राहु की अंतर्दशा चलेगी इसमें भी आपको अच्छा गेन मिलेगा। साम दाम दंड भेंट सब चीज़ से आप पैसा कमाने के तरीके आप ढूंढ ही लेंगे, टेढ़े या सीधे जो भी तरीके हो। अगर सीधे तरीके से नहीं निकलेगा तो टेढ़ा तरीका भी आप ढूंढ लेंगे। और मंगल और शुक्र की भी ग्यारहवें घर में कंजंक्शन बना हुआ है, शनि के घर में मंगल बैठा हुआ है और मंगल के घर में शनि बैठा हुआ है, इस कारण मंगल यहाँ पे कुछ नेगेटिव इफेक्ट्स नहीं देगा, हालांकि फ्रेंडली नहीं है, दूसरी जगहों पे प्रॉब्लम्स दे सकता है, लेकिन पैसे के या जॉब के रिगार्डिंग प्रॉब्लम नहीं देगा। और वीनस के साथ बैठा है, वीनस शनि के राशि में बैठा हुआ है, इस कारण वीनस भी यहाँ पे अच्छा फल देगा। साइमल्टेनियसली एक चीज़ जरूर बोलूँगा जी कि आप हो सकता है कंसल्टेश कंसल्टेशन मतलब कुछ ऐसा काम करते हैं जिसमें आप बिजनेस और जॉब दोनों के इन बिटवीन काम करते हैं या दोनों ही कर रहे होंगे, या आप कंसल्टेशन का काम करते हैं। कंसल्टेशन मतलब कोई भी काम हो, जैसे मेडिसिन रिलेटेड आप डॉक्टर हो, लॉयर हो, या प्रॉपर्टी में लगे प्रॉपर्टी डीलर हो, या डी प्रॉपर्टीज़ में डील करते हो, तो ऐसे काम करने वाली चीज़ों में आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा, बिकॉज ये दोनों डुअल, ये डुअल चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं। डॉक्टर जॉब भी कर रहा होता है और साइमल्टेनियसली प्रैक्टिस भी कर रहा होता है और बिजनेस भी कर रहा होता है। साइमल्टेनियसली अगर आप देखें तो वकील भी जॉब भी कर सकता है और प्रैक्टिस भी कर सकता है, और दोनों भी कर सकता है एक साथ। वैसे ही अगर आप देखें तो अगर आप प्रॉपर्टी बिजनेस में देखें तो आप कहीं प्रॉपर्टी में बिजनेस भी कर सकते हो और अपना भी इंडिविजुअल प्रॉपर्टी बिजनेस कर सकते हैं। तो ऐसी चीज़ों में ज़्यादा बेनिफिट देता है ऐसी ऐसी kundli, और वाइफ का सपोर्ट अच्छा बना रहेगा। बस केतु के समय में थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, और जब शनि के बाद मरकरी आएगा उस टाइम पे भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि उनके साथ आपका रिलेशनशिप कैसे बनता है, उससे आपके पैसे के पैसे का कंडीशन काफ़ी ऊपर नीचे होने के चांसेस हैं। बहरहाल ये रही आपके एक अरबपति बनने की बात। अब दूसरी बात रही जी कि क्या आपकी सेकंड चाइल्ड का टाइम आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं जी कि क्या हो सकता है। देखिए पहला पॉइंट ऑफ व्यू है जी कि अगर आप किसी भी बर्थ को देखते हैं, childbirth को देखते हैं, तो उस बर्थ में सबसे पहले दो लोगों की kundli देखी जाती है, एक लोगों की kundli नहीं देखी जाती। हस्बैंड की kundli से नहीं देखा जाता है, मदर की kundli ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है साइमल्टेनियसली। लेकिन मदर की अकेली kundli देख के भी नहीं बताया जा सकता है टाइम पीरियड कैसा चला है, हस्बैंड की kundli देखना भी ज़रूरी होता है। तो दोनों की kundli देखना ज़रूरी होता है। बहरहाल आपकी kundli से अगर मैं एनालाइज एनालिस एनालाइज करूँ तो ये कह सकता हूँ जी कि अभी आपकी राहु की अंतर्दशा चल रही है, जैसे मैंने आपको बताया है। मंगल की अंतर्दशा चल रही थी, मंगल के टाइम पे भी आप बच्चे का प्लान कर सकते थे, लेकिन दिक्कत यहाँ पे ये आ रही है मंगल और शनि की एक साथ अच्छी बनती नहीं है। इस कारणवश मैंने आपको बोला पैसे की ज़रूर मंगल और शनि सहायता कर रहे होंगे, लेकिन बनती नहीं है। इस कारणवश बच्चा शायद आपको होने नहीं दिया, क्योंकि शनि की महादशा चल रही है और मंगल के अंदर चल रही है। पर इस समय मंगल के अंदर, शनि के अंदर राहु की अंतर्दशा चल रही है और राहु की अंतर्दशा 2025 नवंबर तक चलेगी। आप बिल्कुल कोशिश कर सकते हैं, राहु यहाँ पे डिनाई नहीं करेगा, राहु ज़रूर यहाँ पे कॉम्प्लिकेशंस दे सकता है लेकिन डिनाई नहीं करेगा। कॉम्प्लिकेशंस भी ये देगा जी कि शायद ये आपको आपकी kundli के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, ये आपकी वाइफ की kundli के हिसाब से मैंने देखा नहीं है तो मैं नहीं बता सकता। तो वाइफ की अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पे ये राहु एक कॉम्प्लिकेशन देगा जी कि ट्रीटमेंट प्रोसेस में आप जो भी कर रहे हैं, हो सकता है आप मेडिकल हेल्प ले रहे हो, उस ट्रीटमेंट प्रोसेस में जो प्रोसेस चला उसमें जितना हो सके आप इंडल्ज होके अपना अपनी अपनी नज़र के सामने या अपने आँखों के सामने जितना हो सके वो काम कीजिए। और childbirth के बाद भी जितना हो सके जो चीज़ें आपकी आँखों के सामने हो रही हों उस जितना हो सके वो चीज़ें करवाइए, क्योंकि हो सकता है कहीं पे लैप्स हो रहा हो, कहीं पे अगर आपके एब्सेंस की वजह से लैप्स हो रहा है या आपके प्रेजेंस ऑफ, आपकी प्रेजेंस रिक्वायरमेंट है और आप प्रेजेंट नहीं हो पा रहे हैं, उस वजह से कोई ना कोई कोई लैप्स कर रहा हो, उस वजह से शायद यहाँ पे प्रॉब्लम आ सकता है, क्योंकि राहु को कभी-कभी उल्टी तरीके से या गलत तरीके से, टेढ़े तरीके से आपको नुकसान करने की कोशिश करता है। तो मैं आपको ये बोलूँगा कि कंसंट्रेट करिए। अगर आप सेकंड childbirth करना चाहते हैं तो सेकंड childbirth के लिए आपको सीरियसली उसको देखना पड़ेगा। सिर्फ एक पॉइंट तक नहीं होता जो कि फिजिकल एक्टिविटीज़ के साथ साथ आपको आगे के प्रोसेस को भी अपने माइक्रोस्कोपिक लेवल से आपको एनालाइज करना पड़ेगा, चाहे वो मेडि डॉक्टर के हॉस्पिटल में क्या चल रहा है या आपके प्रोसेस में क्या चल रहा है, जहाँ फर्टिलिटी क्लिनिक्स है या कोई भी क्लिनिक्स है, वहाँ पे कैसे प्रोसेस है, क्या प्रोसेस है, कौन क्या कर रहा है। अगर आपके, आपके प्रेजेंस में हो रहा हो, जितना हो सके उस जितना आपको अलाउड हो वो करिएगा, तो आपको यहाँ पे राहु आपको ज़रूर शनि के अंडर में महादशा में बर्थ child birth ज़रूर देने के चांसेस देगा। अभी भी बोल रहा हूँ कि बीवी वाइफ की भी kundli साइमल्टेनियसली देखनी ज़रूरी है, लेकिन राहु की ये पंचम दृष्टि पड़ रही है, 1 2 3 4 5, राहु की पंचम दृष्टि आपके चाइल्ड के बर्थ पे पड़ रही है, तो इस वक्त राहु आपको बेनिफिट ज़रूर देगा childbirth के लिए। हालाँकि शनि की दृष्टि चल रही है 10वें घर में और शनि की महादशा चल रही है, इस वक्त थोड़ा सा प्रॉब्लम ज़रूर है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मरकरी साइमल्टेनियसली साथ में बैठा हुआ है। हो सकता है जी कि थोड़ी प्रॉब्लम्स इसलिए हो रहे हो कि केतु भी साथ में बैठा हुआ है, तो कहीं ना कहीं तो केतु अपना असर दिखाता ही है ना, तो उसको उपाय करने के लिए राहु और शनि की थोड़ा सा उपाय कर लीजिए। और साइमल्टेनियसली बर्थ टाइम पे जो भी प्रोसेस है, या प्रेगनेंसी से लेके या कंसीव से लेके सारे प्रोसेस में आप इंटेलिजेंट, आप, आपको और आपकी वाइफ को एक्स्ट्रा एक्टिव रहना पड़ेगा, किसी और पे ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकते आप, क्योंकि हो सकता है वो इंटेंशनली ना हो लेकिन अनइंटेंशनली वो कहीं कोई कमिट मिस्टेक कमिट ना कर दे। और रिपीट कोशिश कर सकते हैं आप लोग, पच्चीस नवे-, दो हज़ार पच्चीस तक, नवंबर तक आप ज़रूर कोशिश करिए, आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। तो ये था कपिल जी आपके लिए एनालिसिस, आई होप आपको पसंद आया हो।